बॉलीवुड की दिग्गज कलाकार Smita Patil ने अपने फिल्मी करियर में वो सब कुछ किया है जो किसी एक्टर और एक्ट्रेस को नसीब नहीं होता। इसी के साथ एक्ट्रेस Smita Patil ने हर तरह के फिल्म में काम किया है। Smita Patil ने फिल्म मिर्च मसाला, भूमिका, आक्रोश, चक्र जैसी कई बेहतरीन फिल्मों में एक्टिंग की और इसके लिए खूब सराहना भी हासिल की। स्मिता ने एक इंटरव्यू के दौरान एक किस्सा शेयर करते हुए कहा था कि साल 1982 में आई फिल्म नमक हलाल में उन्हें Amitabh Bachchan के साथ एक गाने पर आज रपट जाए तो हमें ना उठाइयो पर बोल सीन देने थे। इस गाने में हर सीन और गाने के हर बोल बहुत ही बोल्ड और रोमांटिक थे और इस गाने को लेकर एक्ट्रेस काफी ज्यादा डरी हुई थी। इस गाने को शूट करने के बाद स्मिता ये सोचकर पूरी रात रो रही थी कि उन्होंने कभी भी ऐसे सीन नहीं दिए और उन्हें फैंस ये देखकर क्या सोचेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो के जरिए हम आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ था उस सीन के दौरान कि Amitabh Bachchan के साथ बोल सीन देने के बाद Smita Patil जमकर रोई थी। दोस्तों, फिल्म बाजार, अर्थ और आक्रोश जैसी बेहतरीन फिल्मों देने के बाद उनकी सीरियस इमेज बिल्कुल ही बोल्ड इमेज में तब्दील हो गई थी। साल 1982 में आई फिल्म नमक हलाल में बेहद ही बोल्ड और सेंसुअल सीन्स एक्ट्रेस ने दिए थे। Amitabh Bachchan के साथ इस फिल्म में बारिश में भीगते हुए एक्ट्रेस ने बेहद सेक्सी सीन फिल्माए भी थे। फिल्म का गाना आज रपट जाए में दोनों की बोल्ड केमिस्ट्री दर्शकों को बेहद पसंद आई। इस गाने को करने के बाद स्मिता को बहुत ज्यादा पछतावा भी हुआ था और वो रात भर रोती रही थी। बता दें कि बारिश में भीगते हुए अमिताभ और स्मिता का ये सीन बेहद सेंसेशनल बन गया था। सीन शूट करने के बाद स्मिता सीधे घर पहुंचकर अपनी मां की गोद में जमकर रोने लगी। इस बात की जानकारी जब बिग बी को पता चली तब उन्होंने स्मिता को इस बारे में बहुत समझाया। Amitabh Bachchan ने स्मिता से यही कहा कि वो इस एक्ट से बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ स्क्रिप्ट की डिमांड थी और गाने की डिमांड थी। बिग बी के समझाने के बाद स्मिता वापस फिल्म की शूटिंग तो शुरू कर चुकी थी, लेकिन उन्हें इस बात का पछतावा था कि उनकी सीरियस इमेज की छवि कहीं खराब ना हो जाए। हालांकि ये फिल्म जब हिट हुई तब स्मिता को अपने काम की तसल्ली तो मिली, लेकिन दोबारा उन्होंने कभी भी ऐसे सीन ना करने की कसम खा ली थी। आपको बता दें कि इसके बाद स्मिता और अमिताभ की दोस्ती भी काफी ज्यादा गहरी हो गई थी। खबरों की माने तो स्मिता अमिताभ को काफी पसंद भी करने लगी थी, लेकिन इसी बीच उनकी जिंदगी में राज बब्बर आए और दोनों की शादी हो गई। आपको बता दें कि Smita Patil एक्ट्रेस होने के साथ साथ फिल्मों का निर्देशन भी करना चाहती थी। ये उनकी विश लिस्ट का हिस्सा था। एक्ट्रेस अपने दोस्तों से कहा करती थी कि उन्हें बच्चे भी बेहद पसंद है और वो अपने बच्चों को काफी अच्छे से ख्याल रखेंगी, उनकी काफी अच्छी परवरिश करेंगी। हालांकि पहला बच्चा पैदा होने के बाद 2 हफ्ते के बाद ही एक्ट्रेस स्मिता गुजर गई। एक्टिंग करियर के दौरान स्मिता ने निर्देशक बनने की भी ठान ली थी, लेकिन फिल्मों में व्यस्त होने के कारण एक्ट्रेस निर्देशन में हाथ नहीं आजमा सकी।
वेल दोस्तों, Smita Patil अपने जमाने की बेहद ही ग्लैमरस और खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। उनकी फिल्मों के डायलॉग और उनकी अदाकारी के लोग आज भी कायल हैं। तो दोस्तों, Smita Patil की जिंदगी से जुड़ा ये किस्सा जानकर आपको कैसा लगा और आपको Smita Patil और Amitabh Bachchan की जोड़ी इस फिल्म में कैसी लगी थी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही टीवी इंडस्ट्री और बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही चटपटी और मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।